Hello friends, welcome to twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन रेलवेज़ की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है इंडियन रेलवेज़ में, ये आपके जारी की गई है रेलवे RRB ALP नई भर्ती 2024, जिसमें फ्रेंड्स पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पोस्ट के लिए आपसे ऑनलाइन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं और आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जो कि फ्रेंड्स फॉर्म आपके स्टार्ट हो गए हैं 20 जनवरी 2024 से। बात करेंगे इस वीडियो में कैसे आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, कैसे आप पेमेंट कर सकते हैं इसके बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो बात करते हैं फ्रेंड्स इसके ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे और आपको यहाँ पर कहा गया है कि जो रिक्रूटमेंट की जो लास्ट डेट है वो 19 फरवरी 2024 आपकी यहाँ पर रहेगी अप्लाई करने के लिए। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई का, जहाँ पर आप क्रिएट एन अकाउंट करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इंस्ट्रक्शंस पेज ओपन हो जाएगा। इंस्ट्रक्शंस को आप रीड आउट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से डाटा को डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद आप यहाँ से प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद आपका देखिए जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले अगर आपको आरआरबी या आरआरसी में एग्जाम देने से मना किया गया है वो आपको जानकारी प्रोवाइड करनी है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप यहाँ पर लासिक जो सर्जरी है या कोई भी सर्जिकल प्रोसीजर है उसके अंतर्गत आपका कोई एरर है तो आप उसकी जानकारी देंगे। पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं। आपसे कहा गया है PH candidate are not eligible to create an account, तो यहाँ पर पीएच कैंडिडेट जो है एप्लीकेबल नहीं है तो आप यहाँ पर नो करेंगे। इसके बाद नेशनलिटी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको आपका नाम देना है तो पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे, जिसमें सबसे पहले आपको देना है आपका पूरा नाम और इसके बाद आपको इस नाम को यहाँ पर कंफर्म करना होगा। कंफर्म करने के बाद अगर आपने अभी अपना अपना नाम जो है चेंज किया है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। आपका डीओबी क्या है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ, आप इस कैलेंडर पर जाएंगे और आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद है रीटाइप, तो आपको यहाँ पर जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो है आपको देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए जब आप डेट ऑफ बर्थ दे देते हैं, इसके बाद आपको जेंडर यहाँ पर देना है, आपके जेंडर को सेलेक्ट करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो फादर नेम है वो आपको देना है। इसके बाद आपको सेम फादर नेम यहाँ पर टाइप करना है। इसके बाद आपको देना है आपका मदर नेम और मदर नेम को भी आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होगा। इसके बाद है आपका आधार वेरिफिकेशन। तो फ्रेंड्स आपको देखिए आपका जो 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर है वो आप यहाँ पर देंगे और वेरीफाई करेंगे यूजिंग आधार।
अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है और आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं I do not have Aadhaar पर, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद फ्रेंड्स कोई भी वैलिड फोटो आईडी प्रूफ आप यहाँ से ले सकते हैं, पैन कार्ड, वोटर आईडी और उस आईडी का नंबर क्या है, इशूइंग अथॉरिटी क्या है और प्लेस ऑफ इशू क्या है, ये आपको यहाँ पर देना होगा। ऐसे ही वोटर आईडी आपका फ्रेंड्स किसने इशू किया है, आप वोटर आईडी के पीछे साइड आप देखेंगे तो आपको वो जानकारी देखने को मिल जाती है। तो आपका ड्राइविंग लाइसेंस किसने इशू किया है, किस आरटीओ ने इशू किया है, डॉक्यूमेंट नंबर क्या है, प्लेस ऑफ इशू क्या है, कहाँ से जारी हुआ है, वो आप जानकारी प्रोवाइड करेंगे। पर अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स जो वेरीफाई आधार वाला ऑप्शन है, सिंपली आप अपना आधार कार्ड नंबर देंगे और उसे फ्रेंड्स यहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। नीचे आता है आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स, तो यहाँ पर देखिए आपको मेल आईडी देनी है, आपका मोबाइल नंबर देना है और उसके बाद आपको जनरेट ईमेल आईडी करनी है और जनरेट ओटीपी करना है मोबाइल के लिए। दोनों पे ही एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी फ्रेंड्स आपको वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद है पासवर्ड जनरेट, तो पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में capital letter, small letter, special character और नंबर्स होना जरूरी है। अब देखिए सैंपल के तौर पर अगर यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स बात की जाए तो मैं फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए लिखकर दिखा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर अपर केस और स्मॉल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं, आप नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और आप कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं पासवर्ड में। तो जो भी एक गाइडलाइन दी गई है इसको आप फॉलो करें, पासवर्ड जनरेट करें, इस कैप्चा कोड को फिल करें और उसके बाद preview and create an account पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। तो आप अपने मोबाइल नंबर या मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा और ये कैप्चा कोड डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे आपके फ्रेंड्स डैशबोर्ड पर और यहाँ पर आपको देखिए इंस्ट्रक्शंस का पेज मिलता है, जहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद आपको नीचे एक ऑनलाइन एप्लीकेशन का एक लिंक मिलता है, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे। लिंक पर क्लिक करने के बाद अब आपसे कहता है कि आपको आरआरबी सेलेक्ट करना है, तो आपको यहाँ पर देखिए लिस्ट मिल जाती है आरआरबी की। आप इनमें से किसी भी एक आरआरबी के लिए ही अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड जो पोस्ट का नाम है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ से आपको I agree करना होगा और उसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपका देखिए फॉर्म अब स्टार्ट हो गया है। तो सबसे पहले मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ से रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है, चॉइस ऑफ लैंग्वेज आप कौन सी लेना चाहते हैं आपके एग्जाम के लिए वो आपको सेलेक्ट करना है। परमानेंट विजिबल मार्क क्या होता है, तो फ्रेंड्स आपके चेहरे पर, हाथ पर, पैर पर जो भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क हो, जैसे कोई कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान, तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। तो दो आइडेंटिफिकेशन मार्क की आपको एंट्री यहाँ पर करनी होगी, नहीं है तो आप दोनों में नो मार्क की एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद कम्युनिटी क्या है, जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए, ओबीसी है या एससी एसटी है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर देखिए आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे और उसके बाद I agree करेंगे।
आपका जो सर्टिफिकेट नंबर है, इशूइंग अथॉरिटी कौन सा है और डेट ऑफ इशू क्या है, ये आपको जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। ऐसे ही फ्रेंड्स अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर आपका certificate number, issuing authority, date of issue और सर्टिफिकेट के लिए फ्रेंड्स जो आपको यहाँ पर जो रिजर्वेशन मिलता है आपके लिए ट्रेवलिंग पास के लिए, वो आपको यहाँ पर चाहिए तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है वो आपको देना है और आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। अब कास्ट सर्टिफिकेट के जो फॉर्मेट है वो इसके डैशबोर्ड पर, जो कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर आते हैं तो देखिए डाउनलोड फॉर्मेट पर आप जाएंगे तो S C, S T, O B C, O B C declaration form, आपका इनकम सर्टिफिकेट ई बी सी का, वो सब आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाते हैं। तो आप जो फॉर्मेट है वो चेक कर सकते हैं। मेनली सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। अब जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो सिर्फ आप पीडीएफ फॉर्मेट में ही यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद नीचे आता है आपका एड्रेस। पहला है प्रेजेंट एड्रेस, ये है आपका परमानेंट एड्रेस। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको स्टेट या यूटी सेलेक्ट करना होगा, इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना पूरा एड्रेस जो भी आपका है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये ध्यान रखिएगा एड्रेस आपको पूरा देना होगा। इसके बाद आपको आपका विलेज या टाउन कौन सा है और उसके बाद आपका जो पिन कोड है वो कितना है वो आपको जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करनी है। अगर आपका ये सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद यहाँ से डाटा को सेव कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपकी कैटेगरी डिटेल्स का। तो देखिए अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस कर सकते हैं और आपकी सर्विस आर्मी में रही है, नेवी में रही है, एयरफोर्स में रही है, किस रैंक पर आपने काम किया है, आपकी डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है, अगर आप स्टिल डिफेंस सर्विस में है तो यस या नो कर सकते हैं और आपकी लेंथ ऑफ सर्विस आ जाएगी। नहीं किया है तो आप नो कर सकते हैं और डेट ऑफ डिस्चार्ज आप यहाँ पर देंगे। एक्स सर्विस में नहीं है तो सिंपली नो कर दीजिए। इसके बाद देखिए ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं और ईबीसी का मतलब क्या है कि जिनकी फैमिली इनकम पचास हज़ार रुपये से कम है या वो जो बीपीएल कार्ड होल्डर है वो ही यहाँ पर इसे I understand and agree करेंगे और फीस में अगर आपको छूट चाहिए तो सर्टिफिकेट की जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। नहीं है ईबीसी तो आप नो कर सकते हैं। इसके अलावा एम्प्लॉई है इंडियन रेलवेज में तो यस कर सकते हैं, स्टिल वर्किंग है तो यस कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। नहीं है तो सिंपली इसमें भी नो करें। इसके अलावा अगर आप करंट कोई डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं जैसे central government, state government, PSU में, तो आप यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड कीजिए, नहीं तो आप not applicable कीजिए। इसके अलावा कोर्स कंप्लीट एक्ट अप्रेंटिसशिप अगर आपने किया हुआ है, मतलब आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है तो उस कंडीशन में अपने अप्रेंटिसशिप की जानकारी आप देंगे, किस ट्रेड से किया है, ट्रेनिंग कब से कब तक आपकी रही है और उसके बाद आपका अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट नंबर क्या है और किस सर्टिफिकेट डेट जो है वो क्या है वो आपको देना होगा। अगर आपने अप्रेंटिसशिप की है उस कंडीशन में, नहीं की है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। इसके बाद है आपका अकाउंट नंबर। अब अकाउंट नंबर किस लिए मांगा गया है तो ये आपके मांगा गया है रिफंड के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आपका यहाँ पर ये एप्लीकेबल है तो आपको यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम देना है, अकाउंट नंबर देना है, आईएफएससी कोड देना है और इसे कंफर्म करना है। अब जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए आपका कोई भी बैंक का आईएफएससी कोड है, आप यहाँ पर उसे एंटर करते हैं तो उसके बाद आप उसे कंफर्म करेंगे तो बैंक का नाम और बैंक का एड्रेस ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। तो अपनी बैंक की पासबुक को चेक करें, उसमें आपको सारी जानकारी देखने को मिल जाती है और उसके बाद आप इसे सेव करके नेक्स्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स डाटा सेव होने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है क्वालिफिकेशन का। आप देखिए क्वालिफिकेशन तीन तरह से आपकी यहाँ पर है। पहला है टेंथ प्लस में आईटीआई, या आपने टेंथ के साथ में अप्रेंटिसशिप किया हुआ है, या आपने डिप्लोमा किया हुआ है, या आपने डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग आपने की हुई है। तो फ्रेंड्स डिग्री इन इंजीनियरिंग भी फ्रेंड्स यहाँ पर एक्सेप्टेबल है। सबसे पहले टेंथ है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है किस स्टेट से आपने इसको पास किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, किस बोर्ड से पास किया है, तो बोर्ड का पूरा नाम आप दीजिए। डेट ऑफ पासिंग क्या है, तो डेट ऑफ पासिंग आपको इस कैलेंडर पर जाना है और इसके बाद आपकी जो date of birth, date of passing है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर देनी है। तो ये फ्रेंड्स जो डेट ऑफ पासिंग है ये फ्रेंड्स आपकी मार्कशीट पर अवेलेबल होगी, उसके अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पर जानकारी को एंटर करेंगे। मैंने यहाँ पर फ्रेंड्स जितनी भी जानकारी एंटर की है ये सिर्फ सैंपल या डेमो के तौर पर है, आपको आपकी एक्चुअल जानकारी यहाँ पर देनी है। इसके बाद आप यहाँ से इस डाटा को ऐड कर देंगे। ऐड होने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन क्वालिफिकेशन का है। तो देखिए एनएसी आपके पास है तो एनएसी आपने यहाँ पर किस ट्रेड से की है, इसके अलावा किस स्टेट डिस्ट्रिक्ट से की है, किस इंस्टीट्यूट से की है, वो जानकारी आपको देना है। सर्टिफिकेट किससे इशू हुआ है वो आपको देना होगा। आईटीआई आपके पास है तो आप आईटीआई की जानकारी देंगे। तीन साल का डिप्लोमा अगर आपके पास है तो आप डिप्लोमा की जानकारी देंगे। और डिग्री इन इंजीनियरिंग है तो आप डिग्री की इन इंजीनियरिंग देंगे। तो इंजीनियरिंग डिग्री में देखिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, ऑटोमोबाइल की जानकारी आपको देनी है। डिप्लोमा की बात करें तो यहाँ पर भी आपको यही ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग आपने एनएसी, आईटीआई, डिप्लोमा, डिग्री जो भी किया है आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको सेम फ्रेंड्स स्टेट सेलेक्ट करना है, आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, पॉलिटेक्निक या इंस्टीट्यूट का नाम क्या है वो आपको देना है और उसके बाद आपको देना होगा आपका डेट ऑफ पासिंग, मतलब आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर आपके क्वालिफिकेशन की देनी है। इसके बाद आप इसे भी ऐड करेंगे और उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो आपको यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। आप यहाँ व्यू सैंपल फोटो पर क्लिक कीजिए, आपको देखिए यहाँ पर सैंपल फोटो दी गई है। तो आपकी जो फोटो है वो कुछ इस तरह से होनी चाहिए, सिंपल फोटो आपसे मांगी गई है, वाइट बैकग्राउंड में होनी चाहिए। ऐसे ही सिग्नेचर आपको अपलोड करना है, आपको देखिए उसका सैंपल दिया गया है और ये फ्रेंड्स आपका ब्लैक या ब्लू पेन से होना चाहिए। रनिंग लेटर में आपको सिग्नेचर यहाँ पर करना होगा। साइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ पर जो भी साइज मांगा गया है इसमें आपको डॉक्यूमेंट जो है फोटोग्राफ और आपका जो सिग्नेचर है वो आपको अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने देखिए सैंपल के तौर पर फोटो एंड साइन अपलोड कर दिए हैं। आपकी जो एक्चुअल फोटोग्राफ सिग्नेचर है वो आपको अपलोड करना है और उसके बाद आप अपलोड एंड सेव पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप पर आपको जाना है जहां पर एग्जामिनेशन ट्रेड आपसे पूछी गई है पार्ट बी के लिए। तो यहां पर देखिए पार्ट बी की जो ट्रेड है वो आपको यहां पर देखने को मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी एग्जाम ट्रेड आप यहां पर सेलेक्ट करना चाहें वो ट्रेड आप यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेलेक्टेड आरआरबी आपकी यहाँ पर आ जाती है। इसके बाद आप यहाँ पर इसे जो है डिक्लेयर करेंगे। इसके बाद नीचे आने पर आप इसे डिक्लेयर करेंगे, प्लेस का नाम लिखेंगे जहां से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं, उस जगह का नाम जिस समय अभी आप प्रेजेंट में हैं और वहां से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं। इसके बाद आप यहां पर प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने देखिए जो प्रीव्यू है वो ओपन हो जाता है। प्रीव्यू ओपन होने के बाद अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है तो आप उसे बैक जाकर एडिट कर सकते हैं। कोई भी गलती नहीं है तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए जो डिक्लेरेशन है उसको आप यहाँ पर ध्यान से पढ़ लें और उसके बाद आप I have रीचेक पर क्लिक करें और उसके बाद आप यहाँ से इसे सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको देखिए फीस की डिटेल देखने को मिलती है। तो अब आपको यहाँ पर जो फीस पे करनी है वो जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके बाद आप पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप देखिए credit card, debit card, net banking, UPI, आप जैसे भी पेमेंट करना चाहें आप अपने पेमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं। मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी सुटेबल ऑप्शन आपका है इसमें कार्ड डिटेल्स को फिल कीजिए, पे नाउ कीजिए। नेट बैंकिंग है तो आप नेट बैंकिंग सेलेक्ट करके अपने पेमेंट को वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा, पेमेंट स्टेटस आपको मिल जाएगा और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर रिसिप्ट मिल जाएगी। तो आप यहाँ पर रिसिप्ट चेक कर सकते हैं। व्यू एप्लीकेशन करके यहाँ से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेव करके या डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का एएलपी का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And thanks for watching.